हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है समय। ये तुम्हारे लिए किसी गुड न्यूज़ से कम नहीं होगा ना नेहा। अब तो कलेजे में ठंडक पड़ गई ना। माँ बाबूजी अब यहाँ कभी नहीं आएंगे। एक महीना भी तुम उन लोगों को अपने घर में रख नहीं पाई। छी नेहा, शर्म आती है मुझे तुम पर। कैसी बहू हो तुम जिसे अपने सास ससुर का साथ रहना रास नहीं आया। अरे कुछ ही दिनों के लिए ही तो आए थे, पर वो भी तुम्हें बर्दाश्त नहीं हुआ। अरे वे तो आ भी नहीं रहे थे, मैंने ही जिद किया तो वो आने को राजी हुए थे, पर यहाँ तुमने उन्हें इतना सताया कि वो यहाँ से जल्दी चले गए। गुस्से से अरुण नेहा को बोल रहा था, देखो अरुण, ये ऐसा झूठा आरोप लगाना बंद करो, और मैंने उन्हें नहीं भगाया, बल्कि वो अपनी मर्जी से गए हैं यहाँ से। और देखो जाते जाते भी उन्हें चैन नहीं आया, इसलिए हम दोनों में फूट डालकर चले गए। तभी तुम्हारे मुंह से ऐसी कड़वी बोली फूट रही है मेरे लिए अरुण। गुस्से से तिलमिलाते हुए नेहा कहती है, खबरदार जो ऐसा कहा तो। और हाँ, मेरे माँ बाबूजी ने एक लफ्ज़ भी नहीं कहा इतना होने के बाद भी, पर मेरी भी आंखें हैं जो देख लेती हैं तुम्हारी हरकतों को। अरे उनका उठना बैठना भी तुम्हारी आंखों में खटक जाता था। अभी उसी दिन तो बोल रही थी मुझे कि तुम्हारे माँ पिताजी दिन भर सोफा पर बैठकर टीवी देखते रहते हैं, ऐसे में मेरी प्राइवेसी ख़त्म हो रही है। वो तो बेचारे ऐसे भी एक जगह बैठे रहते थे, पर यह भी तुम्हें खटकता था। इसी तरह दस दिन पहले जब बाबूजी मार्केट से साग लेकर आए थे और उन्होंने कहा कि आज बहू खाने में साग बना देना, तब तुमने क्या कहा याद है? बाबूजी आज तो खाना बन गया है तो दूसरे दिन बना दूंगी। और वो दूसरा दिन आया क्या नेहा? नहीं आया ना। और ऐसे ही जब वो कुछ राय विचार देते थे तब तुम कैसे उन्हें सुना दिया था, याद है? माँ बाबूजी मैं कोई दूध पीती बच्ची नहीं कि हर चीज़ में अपनी नसीहत दे देते हैं, मैं पढ़ी लिखी हूँ, मुझे भी ज्ञान है, ऐसा ही कहती थी ना नेहा। अरुण चिल्लाते हुए नेहा को कहता है, हाँ नहीं आया वो दिन, क्योंकि मैं भूल गई बनाना, और जब याद आया तो साग सूख चुकी थी, इसलिए मैंने नहीं बनाया। और ऐसे भी वो पत्ते की सब्जी सिर्फ माँ बाबूजी को ही पसंद था ना। ऐसे जब तुम्हें ये सब दिख रहा था तो उस समय क्यों नहीं बोले? जो अभी जली कटी सुना रहे हो अरुण, मुँह टेढ़ा बनाते हुए नेहा कहती है, हाँ सुना सकता था, पर मेरी माँ ने हर बार मुझे रोक लिया था। वो नहीं चाहती थी कि बाद में तुम कहो कि मेरे माँ बाबूजी की वजह से हम दोनों में झगड़े होते हैं, और वैसे भी मुझे ये सब तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता था। मैं जानता था कि तुम सेल्फिश हो, पर इतनी हो कभी नहीं सोचा था, इसलिए मैं भी जा रहा हूँ ये घर छोड़कर, तब रहना अपनी मन मुताबिक। आज मेरे माँ बाबूजी तुम्हारी प्राइवेसी में खटक रहे हैं, कल मैं, इसलिए रहो अकेले अपनी मन मर्जी के अनुसार। ऐसा कहकर गुस्से से अरुण अपना बैग निकालकर कपड़े भरने लगता है, जिसे देखकर नेहा डर जाती है और मन ही मन सोचने लगती है, कहीं सही में अरुण उसे छोड़कर ना चला जाए। उसे अब तक ये भ्रम था कि अरुण उससे बेइंतहा मोहब्बत करता है।
इसलिए कभी उसे छोड़ने की बात नहीं करेगा। पर आज ये भ्रम उसका टूट रहा था, इसलिए वो स्थिति की नज़ाकत को देखते हुए अरुण का हाथ पकड़ लेती है, फिर कहती है, मुझे माफ़ कर दो अरुण, मैं ऐसी गलती फिर दोबारा नहीं करूँगी, पर तुम ऐसे मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम चले जाओगे तो मैं कैसे जीऊँगी अरुण, प्लीज़ अरुण मुझे माफ़ कर दो। हाँ मैंने माँ बाबूजी को सताया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि वो हम दोनों के बीच आएँ और हमारी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करें। मैं स्वार्थी हो गई थी अरुण, पर अब ऐसा नहीं होगा, ये वादा है आपसे। कैसे विश्वास कर लूँ नेहा तुम्हारी बातों पर, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। जिस प्रकार तुम कुछ सालों के प्रेम से दूर जाने के डर से भयभीत हो गई, सोचो मेरे माता पिता ने जो मुझे प्रेम दिया है अट्ठाईस साल, उनकी हालत क्या होगी। माफ़ी ही मांगनी है तो मेरे माँ बाबूजी से मांगो और उनसे वादा करो कि हमेशा उनका सम्मान करोगी और उनकी भावनाओं की कदर करोगी। माँ बाबूजी को फ़ोन लगाते हुए नेहा की तरफ बढ़ाते हुए अरुण कहता है, माँ बाबूजी मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे जो भूल चूक हो गई है उसे भूल जाइए और मैं वादा करती हूँ कि आगे से कभी आप लोगों को शिकायत का एक मौका भी नहीं दूंगी और कभी आपके और आपके बेटे के बीच दूरियां पैदा नहीं करूँगी। रोते हुए नेहा कहती है, बस कर बेटा, समय पर अपनी गलती का एहसास हो जाना ही सबसे बड़ी बात है, हमेशा खुश रहो, यही हमारा आशीर्वाद है, कहकर अरुण के माता पिता फ़ोन रख देते हैं। इस तसल्ली के साथ कि उम्र के अगले पड़ाव में फिर कभी ऐसा समय दोबारा ना आए। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।